मिटकैब के महारती में अपनी महारती रेक्मेंडेशन लेकर शेयर इंडिया के रवी सिंग हमारे साथ चुर गए अपना समय देने के लिए शुक्रिया बताइए कौन से स्टॉक्स हैं मिटकैब में आपकी रेडार पर अपना सकते हैं पहला सकते हैं पहला स्टॉक है इस समय 42,275 क्रोड का करीब मार्केट कैब है तीन महींने में 20% चल चुका है लेकिन अभी भी नंबर से यहां पर काफी अट्रक्शन है क्वर्टर ऑन क्वर्टर ग्रोथ यहां पर अच्छी देखने को मिली है साड़े च्छे के लगबख पी है एपिए साड़े लगबख पांच के पास है तो मुझे लगता है कि अभी यहां पर करेंट लेवल से भी बाई करके एक बार 40-42 के लेवल आपको एचीव होते हुए के नजर आ सकते हैं जो की करीब 15-20 परसेंट की रिटन तक आपको इंक्रीज देखने को मिल सकता है मुझे लगता है यहां पर इस स्टॉक को बाई करना चाहिए दूसरे स्टॉक की बात करें तो डिफेंस सेक्टर से स्टॉक है इस समय मार्केट कैप के हिसाब से देखते है तो 81-0 करोड करीब मार्केट कैप है और P-Ratio देखते हैं तो 27 का है P-B Ratio देखते हैं तो लगबख पौने 6 का है और overall इस समय ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट से काफी अच्छा यह स्टॉक है तो मुझे लगता है कि 125-135 के टार्गेट बहुत जल्द अचीब कर सकता है तो यह ऐसा स्टॉक है जो की काफी धीरे-धीरे चलता है लेकिन आपको अच्छा यहाँ पर जो है वो मूव देखने को मिल सकता है तो मुझे रगता है आप इसको यहाँ पर बाई करके अपने पोर्ट्फोलियो की चमक बढ़ा सकते हैं तो इस पर डिफेंस और रेलवे दोनों ही इस पर काफी ज़्यादा फ्लेवर में हैं और उन दोनों ही स्पेस से तो स्टॉक आपको सुझाए गए आयर एफसी और बी यहाँ पर आप नज़र रख सकते हैं टाइम फ्रेम और टागेट्स भी आपको दे दिये हैं रावी था कि सुमच हमाई साथ जुड़ने के लिए रहनीती शाय करने के लिए और आप